एलो गाइज ये दिलबाग प्रोपर्टीज दीव बियार सक्टर 24 रोहिनी की नई साइट है और देख सकते हैं इसमें भी क्वालिटी वर्क दिखाना चाहूंगा आपको काफी अप्सा काम किया गया है चलते हैं फ्लैट की तरफ गेट यह अमरा 3BHK का फ्लैट है चलते हैं की तरफ एंटर करता ही ड्राइंग रूम का इडिया है सामने ही स्प्लिट एसी का प्रोविजन करके दिया गया है फॉल्सी लिंक का डिजाइन देखिए बिलकुल डिफरेंट लुक में दिया गया है काफी हूज आपको टीवी पैनल में लेगा 8x4 की आपको चौखट दी गई है mostly चौखट हमारे इतनी लंबी चौड़ी है तुड़ाओ डिजाइनिंग दिखाना चाहूँगा गाइस आपसे माफी चाहूँगा अभी जो फ्लोर है हमारा इसकी फिनिशिंग नहीं हुई है आपको साफ फ्लोर नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि कुछ भाई की डिमांड थी कि हमें 3BHK का कॉर्णर की प्रॉपर्टी वाला पार्क फेसिंग वो दिखाई है यह हमारी किचन है चिम्नी का प्रॉविजन करके दिया गया है उपर निच्चे ड्रॉर दिये गए हैं फुली वेंटिलेटेड है यह भी बालकनी के साथ किचन लगती है हमारी एल शेप की किचन है काफी अच्छा क्वालिटी का काम मिलेगा इसमें आपको अब इसमें फिनिशिंग नहीं हुई है इसलिए आपको पता नहीं चलेगा इस इस रर फास्ट बैड रूम यह भी बालकनी से कनेक्टिड है एक कलमीरा दी गई है वाड्रोम और इसमें एक टीवी पैनल दिया गया है सभी रूम्स में आपको फॉल सीलिंग दी गई है इसमें लाइटिंग का काम भी होगा फॉल सीलिंग का यह अटेच वाश्रूम है एंटो एंट टाइलिंग है इसमें भी आपको फॉल सीलिंग दी आप देख सकते हैं काफी हुज काफी लंबा चौड़ा हमारा टीवी पैनल वेंटिलेशन का कोई कंसर नहीं रहेगा लाइट देखिए आप डारेक्ट संलाइट आएगी इस रूम में भी दो कमरों में हमारी डारेक्ट संलाइट आ रहे है इस फेसिंग है ये इस रूम से भी और दूसरे रूम से भी सेकंड जो बैडरूम हमारा दोनों से बालकनी जो है वो कनेक्टेड है बालकनी के तरफ चलते हैं इवन किचन भी जैसे मैंने बताया था किचन भी हमारी बालकनी में ही ओपन होती है ये हमारा किचन का एरिया है मैं आपको एक बार गली दिखाना चाहूंगा, यह 25 फिट रोड है, सामने ही लेफ्ट में आपको पार्क है, और end-to-end टाइलिंग का काम करके दिया गया है, आपको बालकनी में भी, यह हमारा second bedroom है, इसमें भी वार्डरोब का प्रोविजन है, देख सकते हैं, पल्मीरा, top to bottom, यह हमारा TV पैनल है, और बिल्कुल डिफरेंट लुक के साथ हमारी, फॉल सिलिंग डिजाइन देखिए, आपको लेके चलता हूं, थर्ड बैडरोम की तरफ, देख सकते हैं, आप अभी काम चल रहा है, थर्ड बैडरोम में हमारी काफी लंबी जॉड़ी वार्डरोब है, अभी रूम्स में आपको वार्रोम मिले ही, थर्ड जो बैडरोम है, वो देखिए, शाफ्ट का प्रोविजन दिया गया, इसमें डारेक्ट सैनलाइट नहीं आती है, तो वेंटिलेशन का यह मत सोचिए, कि वेंटिलेशन नहीं होगा, बिल्कुल वेंटिलेशन के लिए अल अधर हमारा यह फ्लोर रेडी हो जाएगा, आप एक बार आएए, फ्लैट विजिट करिये, और डेफिनेटली आपको यह पसंद आएगा,